नमस्कार, आप देख रहे हैं Tpv News और मैं हूं आपके साथ अखिल जांगिड़। चलिए रुक करते खबरों की ओर। चुनाव को लेकर पांचों राज्यों में सुगबुगाहट बढ़ती जा रही है, लेकिन यूपी का चुनाव बाकी राज्यों से अहम है। इसी को देखते हुए हर दल के बड़े-बड़े नाम यूपी में अगुवाई करने उतर रहे हैं। भाजपा के लिए यूपी में योगी तो हुंकार भर ही रहे थे, लेकिन गत गुरुवार को Amit Shah ने भी मथुरा पहुंचकर सपा सरकार पर हमला बोला। शाह और योगी के बाद अब खुद प्रधानमंत्री मोदी प्रचार के लिए यूपी में कूद रहे हैं। खबरें आ रही हैं कि 31 जनवरी से मोदी भी वर्चुअल रैलियों के जरिए भाजपा की कमान संभालेंगे। उत्तर प्रदेश चुनाव को लेकर हर दल अपना पूरा जोर लगा रहा है। इस बार की तस्वीर पिछले चुनाव से थोड़ी अलग है। इस बार जाट समुदाय भाजपा से थोड़ा रूठा नजर आ रहा है और पश्चिमी यूपी में जाटों की वोट प्रतिशत काफी ज्यादा है। भाजपा हाईकमान इस बात को अच्छे से जानते हैं और शायद यही कारण है कि पहले ही चरण के प्रचार में भाजपा का शीर्ष नेतृत्व मैदान में उतर आया है। इन्हीं चुनावी समीकरणों को लेकर प्रधानमंत्री मोदी भी अपना कैंपेन शुरू करने वाले हैं। प्रधानमंत्री मोदी भी 31 जनवरी को पहली आभासी रैली को संबोधित करेंगे। इस रैली में पहले चरण में मतदान करने वाले मतदाताओं पर फोकस किया जाएगा। गौरतलब है कि चुनाव आयोग ने कोविड की स्थितियों को मद्देनजर रखते हुए फिजिकल रैली करने पर रोक लगाई हुई है। भाजपा के सूत्रों के अनुसार अगर प्रतिबंध और बढ़ा तो मोदी इसी तरह की आभासी रैली कर जनसंपर्क करेंगे। सूत्रों के मुताबिक 31 जनवरी की रैली की योजना इस तरह बनाई जा रही है कि इसमें पश्चिमी यूपी के कम से कम 5 जिलों के मतदाताओं पर फोकस किया जाए। यह रैली सहारनपुर, बागपत, शामली, मुजफ्फरनगर और गौतम बुद्ध नगर जैसे जिलों को कवर करेगी। इस रैली के जरिए 21 विधानसभा क्षेत्रों को साधने की योजना है। इन जिलों में पीएम की आभासी रैली के लिए प्रत्येक भाजपा मंडल में एक एलईडी स्क्रीन लगाई जाएगी। एक एलईडी स्क्रीन पर लगभग 500 लोगों को लाने का लक्ष्य बताया जा रहा है। इस तरह एलईडी स्क्रीन के जरिए पार्टी का लक्ष्य एक वर्चुअल रैली में करीब 50,000 लोगों तक पहुंचने का है। अब तक केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah, भाजपा के राष्ट्रीय प्रमुख जेपी नड्डा, मुख्यमंत्री Yogi Aaditynath, deputy CM Keshav Prasad Maurya, UP Bhajpa प्रमुख स्वतंत्र देव सिंह और अन्य भाजपा नेता पश्चिमी यूपी में घर-घर प्रचार कर रहे हैं। अब देखना यह होगा कि यूपी में प्रधानमंत्री Narendra Modi की वर्चुअल रैली का कितना असर पड़ेगा। यूपी में सपा सिरमौर बनेगी या भाजपा के सिर सहरा सजेगा। ऐसी तमाम खबरों के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए Tpv News में।